हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आज हम बनाएंगे सोया चाप ग्रेवी, जिसको बनाना आसान होता है। हमारे घर में गेस्ट आ जाते हैं, हम सोचते हैं क्या बनाकर खिलाएं ताकि उनको बहुत अच्छा भी लगे खाने में और यूनिक सी आइटम भी उनके सामने पेश की जा सके। तो हम इसको बनाने के लिए मैंने फ्रोज़न पैकेट ले लिया था, उसको मैंने पहले रूम टेम्परेचर पे सेट होने दिया, फिर एक दो मिनट के लिए बॉईल कर लिया। बॉईल करने के बाद उसको मैंने डीप फ्राई किया। डीप फ्राई करने से पहले आप उसको अच्छे से वेट कर लें ताकि जो उसका मॉइस्चर है वो अच्छे से निकल जाए, नहीं तो ऑयल में डालने के बाद बबल्स बन जाते हैं। फिर एक दो मिनट में फ्राई भी अच्छे से हो जाते हैं। फ्राई करने से इसका टेक्सचर होता है बहुत अच्छा निखर कर आता है। फिर हम इसको मैरिनेट करेंगे। मैरिनेट करना भी बहुत आसान होता है ताकि जो मैरिनेट इसका होता है उसको करने के बाद जो इसका टेक्सचर होता है ना और क्रिस्पी टेक्सचर हो जाता है। मैंने Salt डाला, रेड चिली डाला, मैंने इसमें फ्रेश कर्ड डाला, ब्लैक पेपर डाला, garam masala डाला। ये सब चीज़ें डालकर आप इसको अच्छे से मैरिनेट कर दें। मैरिनेट करने के बाद आप इसको 10 मिनट के लिए रख दें ताकि इसकी जो कोटिंग है पूरी लेयर इस पर अच्छे से जम जाए। फिर हम इसको बनाएंगे, इसकी ग्रेवी तैयार करेंगे। मैंने एक कढ़ाई ले लिया था, नॉन स्टिकी पैन, उसके अंदर मैंने खड़े मसाले यूज़ किए हैं। मैंने लौंग डाला, ब्लैक पेपर डाला, सिनेमन स्टिक डाला, मोटी इलायची डाला और मैंने धनिया, जो मोटा धनिया होता है वो डाला और इलायची डाला। आप स्वाद अनुसार खड़े मसाले रख सकते हैं। मैंने तो ये खड़े मसाले इसलिए यूज़ की, जो उसका जो टेक्सचर होता है ना, जो बिल्कुल जब मिलेगा ना उसमें तो बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। तेज़ पत्ता भी हमारे शरीर के लिए बहुत अच्छा होता है, मैंने तेज़ पत्ता यूज़ किया। लहसुन अगर आपको नहीं पसंद आप उसको स्किप भी कर सकते हैं। मेरे घर में तो सब खाते हैं इसलिए मैंने इसको ट्राई किया बीच में। और ग्रीन चिली डाला और कैशू डाला। कैशू डालने से जो ग्रेवी में जो टेक्सचर निकल कर आएगा ना, आप दीवाने हो जाओगे इसके खाने के। फिर मैंने रॉ अनियन ले लिए, रॉ टमाटर ले लिए, उसको अच्छे से मैंने मैश किया। अब वाटर डाल लें ताकि इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल सॉफ्ट हो जाए। एक दो मिनट इसको पकने दें। एक दो मिनट बाद इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल सॉफ्ट हो जाती है। जब ये बिल्कुल मैशी मैशी सा हो जाता है उसके बाद आप इसका जो तेज़ पत्ता है आप उसको निकाल सकते हैं। अब हम इसको क्या करेंगे, ग्राइंड करेंगे। ग्राइंड करने की इसकी प्यूरी बना लेंगे। प्यूरी करने के बाद हमने इसका जो और देखना आप कितना ऑसम फ्लेवर सा निकला निकल कर आ रहा है कलर उसका। फिर हम फिर से एक पैन लेंगे, हमने उसमें ऑयल डा आप ऑयल भी डाल सकते हैं, बटर भी डाल सकते हैं, घी भी डाल सकते हैं। मैंने तो बटर डाला ताकि इसका जो फ्लेवर है बिल्कुल अच्छा यमी यमी फ्लेवर लगे मुझे। जो ग्रेवी थी मैंने उस ग्रेवी को डाल दिया। अब इसमें मैंने Coriander Powder डाल दिया, रेड चिली डाल दिया, garam masala डाल दिया। आप स्पाइसेस अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। आप कैसा खाना पसंद करते हैं, स्पाइसी या कम स्पाइसी। मेरे घर में तो सब स्पाइसी खाते हैं इसलिए मैंने स्पाइसी ज़्यादा उसमें रखे हैं। मैंने रेड चिली वगैरह बहुत ज़्यादा रखा था। और जो मैंने पहले मैरिनेट किया था फिर जो उसमें ग्रेवी में डाल दिया। फिर इसको एक दो मिनट के लिए इसको पकने दें। उसके बाद आप इसको थिक थिक हो जाता है। आप इसकी कंसिस्टेंसी अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। आपको ये रेसिपी कैसी लगती है? Thank you for watching.